Hi friends, आज शुरू करते हैं my mafia husband fan fiction के पार्ट सिक्स। पिछले पार्ट में हमने सुना था ईबो और जान का शादी हो जाता है। अगले दिन सुबह जान हनीमून जाने के लिए कह देता है, जिसके वजह से ईबो ने स्ट्रिक्टली मना कर दिया था। अब आगे की स्टोरी। जान शावर लेने के बाद नीचे आ जाता है। वो देखता है ईबो डाइनिंग टेबल पर उसका इंतज़ार कर रहा था। जैसे ही ग्रानी जान को देखते हैं, ग्रानी कहते हैं, मॉर्निंग बेबी बॉय, तुम इतने देर लेट कैसे हो गए? आओ बैठो, तुम्हारा हस्बैंड तुम्हारा कितने देर से इंतज़ार कर रहा है। इबो विस्पर करते हुए कहता है, ग्रानी। जान कहता है, रियली हस्बैंड, वो सो स्वीट, मुझे लगा तुम मेरे लिए वेट भी नहीं करोगे, तुम चले जाओगे। और वो इबो के पास जाकर बैठ जाता है। ग्रानी इबो और जान के लिए खाना सर्व करते हैं, मगर जान इबो को कंटिन्यूसली घूरे ही जा रहा था। इबो खाना खाने ही वाला था कि उसे रियलाइज होता है जान उसे घूरे ही जा रहा है, तो वो उसकी तरफ देखता है। जान जो अपने दोनों हाथों से अपने दोनों चेन को पकड़कर पाउटी फेस के साथ उसे देखे ही जा रहा था। इबो इरिटेट होते हुए कहता है, क्या? जान कहता है, तुम्हें पता है मैं क्या चाहता हूँ, अब हम दोनों की शादी हो चुकी है और तुम मेरे हस्बैंड हो। वो थोड़ी सी बड़ी ज़ोर से कहता है, जैसे ग्रानी उन लोगों की बातें सुन सके। ग्रानी कहते हैं, बेबी बॉय तुम क्या चाहते हो? इबो वो तुम्हें सब कुछ देगा जो तुम चाहते हो, वो अब तुम्हारा हस्बैंड है ना? इबो कहता है, you stop it. Jaan slowly granny को अप्रोच करने की कोशिश कर रहा था। वो कहता है, मैं क्यों चुप रहूं, मैं तो बस इतना चाहता हूँ कि मैं अपने हस्बैंड के साथ हनीमून में जा सकूँ, ये कोई इलीगल है? ग्रानी आपको पता है इबो मुझे हनीमून के लिए लेके नहीं जा रहा है। वो सैड फेस के साथ कहता है और चेयर से खड़े होकर अपने रूम की तरफ दौड़ के चला जाता है। और वो ऐसा दिखाता है जैसे वो रो रहा है और वो झूठ मूठ के अपने आंखों के आंसुओं को वाइप करने लगता है। इबो अपने मन में सोचने लगता है इसे क्या हो गया है, और वो खड़े होकर जान को फॉलो करने ही वाला था कि ग्रानी उसके हाथ को पकड़कर फिर से उसे चेयर पर बैठा देता है और कहते हैं, इबो मुझे पता है तुम्हें इस सब में कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, मगर वो तुम्हारा हस्बैंड है, वो जो चाहता है तुम्हें उसे देना चाहिए। इबो ये सारे वक्त पूरी तरह साइलेंट था। तो ग्रानी कहता है, इबो तुम्हें क्या हो गया है? तुमने तो कहा था वो तुम्हारा बॉयफ्रेंड है, तुम उससे प्यार करते हो, फिर अब क्या हो गया, कुछ गलत है क्या?
ईबो कहता है, नहीं नहीं ग्रानी, सब कुछ ठीक है, बस मैं आज थोड़ा सा बिजी हूँ, इसलिए मैंने उसे कहा कल हम जाएंगे, मगर वो जिद करके बैठा हुआ है। और वो आगे कुछ कहे, ग्रानी उसकी बात को काटते हुए कहता है, तुम उसे आज ही लेकर जाओगे, आज तुम कोई भी ऑफिस नहीं जाने वाले हो। मैं तुम दोनों के लिए टिकट बुक कर देता हूँ और तुम्हारी सारी ज़रूरतमंद चीज़ों को। मैंने डिसाइड भी कर दिया है कि तुम दोनों हनीमून के लिए कहाँ पर जाने वाले हो। आज तुम शाम को ही यहाँ से जाने वाले हो, अभी जाओ और मेरी बेबी बॉय की हेल्प करो पैकिंग करने में। ईबो कहता है, मगर। ग्रानी कहते हैं, कोई मगर फगर नहीं, मैंने जो कहा वही करो। ग्रानी कमांडिंग वॉइस में कहते हैं। ईबो के लिए वो कोई बस ग्रानी नहीं थे, जो उनके केयर टेकर थे, वो उनके लिए माँ थे। वो उनकी बातों पर कभी भी नहीं काट सकता, इसलिए वो नोट करके अपने रूम की तरफ चला जाता है और विस्पर करते हुए कहता है, तुम हनीमून के लिए जाना चाहते हो ना, राइट? ठीक है, मैं तुम्हें रियल हनीमून में लेके जाने वाला हूँ। अब रूम के अंदर जान जो ऑलरेडी पैकिंग कर चुका था, ईबो कहता है, तुम ये क्या कर रहे हो? जान कहता है, पैकिंग कर रहा हूँ हम दोनों के कपड़े के, हम लोग हनीमून में जाने वाले हैं ना। ईबो कहता है, क्या? जान कहता है, तुम मेरे हस्बैंड हो ना। वो आगे कुछ कहे, उसके चिल्लाने की आवाज़ आता है। ईबो जो जान को दीवार पर पुश कर दिया था और उसके दोनों हाथों को दोनों साइड से पकड़ते हुए कहता है, तुम्हें क्या लगता है मैं तुम्हारे लिए थोड़ा सा नाइस हूँ, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं तुम्हें नफरत नहीं करता। ईबो के आंखों में गुस्सा क्लियरली दिखाई दे रहा था। वो जान के रिस्ट को टाइटली पकड़ा हुआ था। जान के आंखों में अब आंसू आ गया था। वो अपने आप को छुड़ाने की बहुत ज़्यादा कोशिश करता है और रोते हुए कहता है, ईबो प्लीज़ रुक जाओ, तुम मुझे हर्ट कर रहे हो। ईबो कहता है, तो क्या हुआ, मैं यही चाहता हूँ, मैं तुम्हें हर्ट करना चाहता हूँ, तुम्हें दर्द में देखना चाहता हूँ। और वो जान के फेस की तरफ देखता है। उसे पता था कि वो गलत है। उसके दिल से एक चिल्लाने की आवाज़ आता है जो कह रहा था कि यहीं पर ही रुक जाए। जान बहुत ज़्यादा रो रहा है, मगर उसका दिमाग जिसमें बहुत ज़्यादा नफरत, गुस्सा और रिवेंज भरा हुआ था। उसी समय जान ईबो को पुश कर देता है और बाथरूम की तरफ दौड़ के चला जाता है। ईबो उसे फॉलो करे, उसके मुंह पर ही जान ने डोर को लॉक कर दिया था। ईबो थोड़ा सा पीछे की तरफ चला जाता है और अपने दोनों हाथों की तरफ देखते हुए अपनी आंखों को टाइटली बंद कर लेता है और सोचने लगता है जान के उस आंसू भरी आंखों को। ईबो अपने आप को गालियाँ देने लगता है और वो लॉकेज के पास जाकर जो बाकी पड़ा हुआ था पैकिंग का वो सभी कर लेता है।
पंद्रह मिनट तक ईबो बाथरूम के बाहर जान का इंतज़ार कर रहा था कि जान अभी डोर को अभी खोल दे, मगर जब वो देखता है जान अभी भी वापस नहीं आ रहा है तो वो डोर को नॉक करने लगता है, मगर अंदर से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आता। ईबो अभी पूरी तरह टेंस हो जाता है और सोचता है, क्या वो अंदर अभी तक है? क्या उसे कहीं पर हर्ट हुआ है? नहीं नहीं, जान अभी डोर खोलो। ईबो चिल्लाने लगता है, मगर अंदर से कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आता। तो ईबो बस अपने मन में यही सोच रहा है कि वो पूरी तरह ठीक हो और बिना सोचे वो डोर को तोड़ देता है। जैसे ही ईबो बाथरूम के अंदर आने ही वाला था कि अब उसके चिल्लाने की आवाज़ आता है, क्योंकि वो फ्लोर पर स्लिप कर गया था। जान चिल्लाते हुए कहता है, वो गॉड ईबो, तुम ठीक हो, अभी उठो। वो उसकी हेल्प करने लगता है खड़े होने में। ईबो एक हाथ से जान के हाथ को पकड़ लेता है और दूसरे हाथ से अपने बट को मसाज देने लगता है। अब ईबो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया था। वो जान पर चिल्लाते हुए कहता है, तुम अंदर क्या कर रहे थे, अभी डोर को क्यों नहीं खोल रहे थे? जान उसे कुछ भी नहीं कहता, उसे रूम के अंदर ले आता है और उसे बेड में लिटा देता है। ईबो जो अपने पेट के बले लेटा हुआ था क्योंकि उसके बैक पर बहुत ज़्यादा दर्द हुआ था और वो जान की तरफ गुस्से से देख रहा था। जान अपने दोनों हाथों को फोल्ड करके अपने चेस्ट के पास लाते हुए कहता है, तुम दरवाजे को इतनी ज़ोर से क्यों पीट रहे थे? ईबो कहता है, क्योंकि तुम। वो आगे कुछ कहे, दर्द के वजह से वो फिर से चिल्लाने लगता है। जान दौड़ के जाकर उसे पकड़ते हुए कहता है, ईबो हिलना डुलना बंद करो, तुम्हें दर्द हो रहा है। ये कहकर फिर से उसे लेटा देता है। ईबो गुस्सा होते हुए कहता है, ये सब कुछ तुम्हारे लिए। जान कहता है, बाद में मुझे गालियाँ दे देना, पहले मुझे तुम्हारी ट्रीटमेंट करने दो। ये कहकर वो अपने पर्सनल बैग से कुछ ऑइंटमेंट निकाल कर ईबो के पास आ जाता है। ईबो जो दर्द के वजह से अपने फेस को पिलो में छुपाए दिया था, वो नोटिस भी नहीं करता कि जान बेड के ऊपर कब चढ़ गया और उसके पास बैठ गया। जब उसे अपने पैंट के अंदर दो कोल्ड फिंगर उसे महसूस हुआ तो वो बेड से जंप करके जान के ऊपर चिल्लाते हुए कहता है, व्हाट द हेल, तुम्हें क्या कर रहे हो? जान ईबो की ऐसी हालत देखकर मन में सोचता है, अब इसे क्या हो गया? और वो एक्सप्लेन करते हुए कहता है, मैं ऑइंटमेंट तुम्हारे बैक में लगा रहा था जिससे तुम्हें थोड़ा सा रिलीफ फील होगा। ईबो कहता है, तुम अपने हाथों को मेरे पैंट के अंदर क्यों लेके जा रहे थे?
वो थोड़ा सा एम्बेरस हो जाता है क्योंकि जान के मूव को वो गलत समझ बैठा था। अब ईबो कुछ गलत भी नहीं था क्योंकि उसका बनी हनीमून के लिए बहुत ज़्यादा एक्साइटेड था, तो इसी हालत में ईबो ये बात सोचना कुछ गलत भी नहीं था। जान कहता है मैं ये ऑइंटमेंट लगाना चाहता हूँ, मगर तुम तो पैंट पहने हुए हो। वो वहीं पर ही पॉज हो जाता है और फिर से हंसते हुए कहता है डोंट वरी, मैं कुछ भी नहीं देखूंगा, अगर तुम चाहो तो मैं अपनी आंखों को भी बंद कर सकता हूँ। ईबो जान के क्वेश्चन को क्रॉस करते हुए कहता है अगर तुम आंखों को बंद करके रखोगे तो फिर तुम मेडिसिन को कैसे लगाओगे। जान कहता है ओ अब सेंस में वापस आए हो, मगर तुम शर्मा क्यों रहे हो? क्या तुम कोई लड़की हो जो एक लड़के से शर्मा रहे हो? जान ईबो को टीज कर रहा था उसी तरह जैसे ईबो ने उस लिफ्ट में उसे टीज किया था। ईबो चिल्लाते हुए कहता है ये क्या बकवास है, और उसे फिर से दर्द से चिल्लाने लगता है। जान कहता है ओके ओके अब मैं टीज नहीं करूँगा, यहीं पर लेट जाओ, डोंट वरी, मैं बस मजाक कर रहा था। तुम्हें पैंट उतारने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस वेस्ट लाइन से थोड़ा सा नीचे कर दो। जान गिगल करते हुए कहता है। ईबो बेड में लेटते हुए कहता है ये कोई मजाक नहीं है। वो अपनी एम्बेरसमेंट को छुपाने की कोशिश कर रहा था। कुछ ही देर पहले उसका बनी जो उसे चिढ़ा रहा था। जान स्लोली उसके पैंट को वेस्ट बैंड से थोड़ी सी नीचे की तरफ करता है। वो ऑइंटमेंट क्या लगाएगा, उसकी आंखें तो वहीं पर ही रुक जाती है। वो बस उसे घूर के देखने लगता है। दूसरी तरफ ईबो जो उसका हार्ट बीट तो पूरी तरह बंद ही हो गया था, जब उसे एहसास होता है कि एक दो कोल्ड हाथ उसके पैंट को नीचे की तरफ खींच रहा है तो वो बहुत ज़्यादा एम्बेरस हो जाता है। वो अपने आँखों को टाइटली बंद करने लगता है। वो थोड़ी देर इंतज़ार करता है कि जान उसके बैग को थोड़ा सा मसाज करे, मगर जब उसे कोई भी महसूस नहीं होता तो वो जान की तरफ देखने लगता है जो बस उसके बैग को घूर के देख ही रहा था। ईबो कहता है तुम क्या कर रहे हो? जान कहता है मैं तुम्हारे बैग पर ऑइंटमेंट लगा रहा हूँ, मगर उसकी जुबान और उसकी आंखें दोनों अलग अलग थे। उसकी आंखें तो बस उसके वेस्ट की तरफ था और उसके दोनों हाथ जो ईबो को दिखाई दे रहा था। ईबो कहता है हाँ मुझे पता है, तुम बस स्टैचू की तरह बैठे हुए हो, कोई भी ऑइंटमेंट लगा नहीं रहे हो। इस बार ईबो थोड़ी सी बड़ी ज़ोर से कहता है तो जान अपने सेंस में वापस आता है। तो वो ऑकवर्डली हंसते हुए कहता है हाँ हाँ अभी लगा रहा हूँ। ये कहकर वो नोट करता है। ये कहकर वो जेंटली मसाज करने लगता है। कुछ ही देर बाद वो फोर्सफुली मसाज करने लगता है तो ईबो दर्द के वजह से चिल्लाने लगता है। तो जान मम्बल्स करते हुए कहता है सॉरी सॉरी ईबो।
ईबो उसकी बातें सुनता है मगर कुछ भी नहीं कहता, यहाँ तक कि कोई भी रिएक्ट नहीं करता। बस वो अपनी आंखों को टाइट करके बंद कर रखा हुआ था। ठीक दस मिनट के बाद जान कहता है, ईबो हो गया। ये कहकर उसके पैंट को ऊपर की तरफ खींच लेता है। ईबो कोई भी रिस्पॉन्स नहीं देता। जान ईबो की तरफ देखता है, मन में कहता है, ये सो गया, ये सोते वक्त एक क्यूट पपी की तरह देख रहा है। ये सोचते हुए उसे ब्लैंकेट से पूरी तरह कवर कर देता है और वो लगेज की तरफ देखने लगता है और कहता है, थैंक्स गॉड, मैंने तो अपना लगेज पैकिंग कर दिया था, अब उसने भी अपना लगेज पैकिंग कर दिया है, अब मैं ग्रैनी से बात करने जा रहा हूँ। ये कहकर वो एक्साइटेडली नीचे की तरफ चला जाता है। जैसे ही ईबू को रियलाइज़ होता है कि जान उस कमरे से चला गया है तो बेड से उठकर वो प्रॉपरली बैठ जाता है और बाथरूम की तरफ चला जाता है। बाथरूम के अंदर वो मिरर के सामने खड़े होकर अपने आप को देखने लगता है और अपनी आंखों को बंद करके उस वक्त को सोचने लगता है। जान जब उसकी तरफ आंसू भरी आंखों से देख रहा था और रिक्वेस्ट कर रहा था, प्लीज़ ईबो रुक जाओ, तुम मुझे हर्ट कर रहे हो। ये सारी बातें सोचते हुए अपनी आंखों को खोलता है। उसकी आंखें जब पूरी तरह रेड हो गया था, वो अपने हाथों को तरफ देखने लगता है और याद करने लगता है कि वो इन्हीं दोनों हाथों से जहान के हाथ को कितने ज़ोर से पकड़ा हुआ था और वो बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन हो जाता है और अपने दोनों हाथों को दीवार पर पंच करने लगता है, जिसके वजह से उसके दोनों हाथ पूरी तरह रेड हो गए थे। वो इतने ज़ोर से अपने हाथ को दीवार पर पंच किया था कि उसके हाथ से थोड़ा सा खून भी निकलने लगा था। ईबो बाथरूम के अंदर बैठ जाता है। पूरी तरह उसका दिमाग अपसेट माइंड था। वो सबकी बातों को सोचने लगता है। जान, वेनचाओ, फेंगमैन, उसका भाई हाइक्वान और उसकी माँ, सबकी बातों को वो सोचते हुए अब वो बड़ी ज़ोर से रोने लगा था। ईबो जो अपने भाई को कह रहा था, भाई मैं उसे प्यार करता हूँ। जान कहता था, हाँ मैं शाहजहान हूँ। वेनचाओ कह रहा था, बेटा तुम उसे मार डालो, वो फेंगमैन का बेटा है जो तुम्हारे पापा को मार डाले थे। फेंगमैन ने कहा था, मुझे पता है तुम मेरे बेटे को हर्ट नहीं करोगे। उसकी माँ कहती है, बेटा हमेशा मेरी बातों को याद करना, कभी भी इनोसेंट लोगों को हर्ट मत करना। वेनचाओ कहता है, ईबो वो कोई इनोसेंट नहीं है, उसके पापा ने तुम्हारे पापा को मार डाला था, इसके वजह से तुम आज तक ऑर्फन की ज़िंदगी जी रहे थे। ईबो के दिमाग में ये सारी बातें आ रहा था, जिसके वजह से वो दर्द से चिल्ला रहा था। वो बस इतना चाहता था कि बचपन से उसे थोड़ा सा प्यार और केयर की ज़रूरत है, मगर उसे आज तक उसे कभी भी नहीं मिला। आज का पार्ट मैं यहीं पर ही ख़त्म करता हूँ। आप लोगों को मेरा एक्सप्रेशन अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और subscribe कर दीजिएगा। Thanks for watching.